हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं हूँ श्रद्धा और मैं आपके लिए लेकर आती हूँ रोज़ एक नई मोटिवेशनल life inspiring stories. तो आज हमारी स्टोरी का नाम है महामारी। आ, जैसे कि आप लोग को पता है कि हमारी जो स्टोरीज़ रहती है वो सारी स्टोरीज़ जो रहती है वो बेस्ड रहती है कि हमारी रियल लाइफ में हम मोटिवेशन कैसे फ़ील कर सकें। हम अगर किसी सिचुएशन में फंस जाते हैं तो हम उससे निकलने के लिए हमें कोई ना कोई ऐसी चीज़ की ज़रूरत होती है जिसके थ्रू हमको मोटिवेशन मिल सके। और क्योंकि स्टोरीज़ हर कोई पढ़ना पसंद करता है जो इजी होती है पढ़ने के लिए, समझने के लिए, तो मेरी जो स्टोरीज़ है वो इसी प्रकार की है कि आपको एक रियल टाइम अपनी जो रियल लाइफ है उसके अंदर आपको मोटिवेशन मिलेगा और आप लोग उससे अपनी पर्सनल प्रॉब्लम्स को, अपनी पर्सनल लाइफ को लिंक कर सकते हैं और उससे इंस्पायर होकर के आगे बढ़ सकते हैं। तो प्लीज़ मेरे डियर फ्रेंड्स, इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आप मेरे डेली बेसिस के फ्रीक्वेंट अपडेट्स ले सकें और इसी प्रकार से हमारी मज़ेदार कहानियाँ सुनते रहें। तो आज की हमारी स्टोरी का जैसे मैंने नाम बताया, उसका नाम है महामारी। एक बार की बात है, एक राजा के राज्य में बहुत बड़ी बीमारी फैल गई जिसे महामारी कहते हैं। चारों ओर लोग मरने लग गए। अब राजा ने इसे रोकने के लिए बहुत सारे उपाय करवाए, मगर कुछ असर ही नहीं हुआ, लोग मरते ही जा रहे थे। दुखी राजा ईश्वर से प्रार्थना करने लग गया। तभी अचानक आकाशवाणी हुई और सामने से आवाज़ आई कि ये हे राजा, तुम्हारी राजधानी के बीचों बीच जो पुराना सूखा कुआं है, अगर अमावस्या की रात को राज के प्रत्येक घर से एक एक बाल्टी दूध उस कुएं में डाला जाए तो अगली ही सुबह से उस महामारी की समाप्ति हो जाएगी और लोग मरना बंद हो जाएंगे। अब राजा ने तुरंत ही ये ढिंढोरा पूरे गांव में फिरवा दिया और ये महामारी से बचने के लिए अमावस्या की रात को हर एक घर से कुएं में एक बाल्टी दूध डालने के लिए अनिवार्य रूप से कहा गया। अमावस्या की रात जब लोगों को कुएं में दूध डालना था, उसी रात उसी राज्य में रहने वाली एक चालाक और कंजूस बुढ़िया ने सोचा कि अगर मैं सब तो डालेंगे ही उसमें एक एक बाल्टी दूध, अगर मैं एक बाल्टी पानी डाल दूं तो इससे किसको पता चलेगा, कम से कम मेरा दूध तो बच जाएगा, मैं इतना सारा दूध क्यों डालूं और अपना पैसा क्यों वेस्ट करूं।
इस विचार से उस कंजूस बुढ़िया ने रात में चुपचाप एक बाल्टी पानी में कुएँ में पानी डाल दिया। अब अगले दिन जब सुबह हुई तो लोग वैसे ही मर रहे थे, कुछ भी बदला नहीं था, क्योंकि महामारी समाप्त हुई ही नहीं थी। अब राजा ने सोचा कि जब सबने कुएँ में दूध डाल दिया है तो फिर ऐसा क्यों हो रहा है? तो राजा ने सोचा क्यों ना मैं वहीं जाकर चलकर देखता हूँ। तो राजा जब कुएँ के पास आया तो जाकर के कारण देखा, लेकिन वहाँ जाकर उसको पता चला कि कुएँ में दूध की एक बूंद भी नहीं है, बल्कि पूरा की पूरा कुआँ पानी से ही भरा हुआ है। दरअसल ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि जो विचार उस बुढ़िया के मन में आया था, वही विचार पूरे राज्य के लोगों के मन में भी आया। किसी ने भी कुएँ में दूध नहीं डाला। अब मित्रों, जैसे इस कहानी में हुआ वैसे ही हमारे जीवन में भी होता है। जब भी कोई ऐसा काम आता है जिसे बहुत सारे लोगों को मिलकर करना होता है, तो अक्सर हम अपनी जिम्मेदारियों से यह सोचकर पीछे हट जाते हैं कि कोई ना कोई तो कर ही देगा, और हमारी इसी सोच की वजह से स्थितियाँ वैसी की वैसी ही बनी रहती है। अगर हम दूसरों की परवाह किए बिना अपने हिस्से की जिम्मेदारी निभाने लग जाएं तो पूरे देश में ऐसा बदलाव आ सकता है जिसकी आज बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इसका सबसे बड़ा एग्ज़ाम्पल आप लोग देख रहे हैं, आज सरकार हर एक से प्रार्थना कर रही है कि आप लोग प्लीज़ स्टे एट होम। तो आज हमारी ज़िम्मेदारी क्या है, हम क्या कर रहे हैं, दूसरों को देख रहे हैं कि वो भी तो बाहर जा रहे हैं, उनको भी तो कुछ नहीं हो रहा। अगर एक व्यक्ति बाहर चला भी गया तो उसको क्या हो जाएगा। लेकिन सोचिए आज वास्तव में जो नुकसान हो रहा है वो किससे हो रहा है? जो लोग हैं, जो इंसान हैं, उनको और उनके परिवार को। कल से अगर ये बीमारी लगी तो ये किसको प्रॉब्लम देगी? हमें और हमारे परिवार को। तो अगर हम छोटी सी बात अगर सरकार की मान लें और घर में रह जाएं तो इससे क्या हो जाएगा, हमारा भी भला, हमारे परिवार का भी भला और आसपास जो रहने वाले हैं उनको, उनका भी भला। तो यही सीख हमारी ये कहानी से मिलती है कि आप जो है अपनी ज़िम्मेदारी ठीक से निभाएं, आप दूसरों की तरफ ना देखें कि दूसरा क्या कर रहा है। इसीलिए बोलते हैं जब हम मुट्ठी बांधते हैं तो हम भले ही एक उंगली सामने वाले पर उठाते हैं और बाकी की चार उंगलियां जो है वो हमारी ओर होती है। ठीक है, ओम शांति।